Hi guys, welcome to K K fashion and tech में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक टेक्निकल टॉपिक जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि zigzag machine को अगर हम embroidery के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम। इसके लिए हमें चाहिए ये स्क्रू ड्राइवर, जिसकी मदद से हम ये जो ब्लेड लगा है उसको हम रिमूव करेंगे। तो इसके स्क्रू निकाल देते हैं हम। दूसरा स्क्रू भी हम निकाल देंगे इसका। अब हम प्रेशर फुट को ऊपर करके उसको भी हम रिमूव कर देंगे। तो हमने प्रेशर फुट को भी रिमूव कर दिया है। अब हम ये जो पास में ब्लेड है उसको थोड़ा सा खिसका कर फिर हम ये जो ब्लेड लगी है वो निकालेंगे। अगर हमारी सुई फंसी हुई है तो थोड़ा सा ऊपर करके निकाल देंगे। और इसके नीचे हमें जो ये दांती दिख रही है उसको भी हमें रिमूव करना होगा। embroidery में दांती की ज़रूरत नहीं रहती है। अगर वो होगी तो वो हमारे, जब हम embroidery करेंगे तो वो जो हम क्लॉथ पे करते हैं तो वो उसको खिसकाएगी, तो हमारी परफेक्ट embroidery नहीं हो पाएगी। तो दांती निकालना बहुत ही ज़रूरी है। तो हम ये दांती को भी निकाल दिया है, अभी हम साइड में रख देंगे। और अब हम ये जो embroidery की स्पेशल ब्लेड आती है उसको इसमें इसमें इंस्टॉल करेंगे, अच्छे से बिठा देंगे ताकि वो ऊपर नीचे न रह जाए। और इसके स्क्रू जो है वो हम लगा देंगे। दूसरा स्क्रू भी हम ऐसे ही लगा देंगे और स्क्रू को हम टाइट कर देंगे। दूसरे स्क्रू को भी टाइट कर देंगे और हम फिक्स कर देंगे प्लेट को। और ये जो सब हमने निकाला हुआ है उसको हम संभाल के रख देंगे ताकि हमें जब zigzag machine वापस यूज़ करना है तो हम ये सब चीज़ें फिर से उसमें इंस्टॉल कर सके। तो अब हम एक बार चला कर देख लेते हैं कहीं हमारी सुई कहीं फंसती तो नहीं है। तो अब ये हमने चला के ट्राई किया, नहीं। तो इतना सेटिंग करने के बाद आपको एक और सेटिंग करना होगा। ये जो आपको दिख रहा है ये पार्ट, ये embroidery के लिए स्पेशल होता है। ये आपको टेलरिंग मटेरियल की जो शॉप रहती है वहाँ पे इजीली मिल जाएगा और आप कारपेंटर की मदद लेकर ये अपने मशीन में डलवा सकते हो। हम जो embroidery करते वक्त स्टिच को छोटा बड़ा करते हैं तो ये उस काम में आता है और इसके बिना हम स्टिच को छोटा बड़ा कर पाते, क्योंकि हम अगर वो हाथ से छोटा बड़ा करने जाएंगे तो हम पूरे तरीके से फिनिशिंग के साथ embroidery नहीं कर पाएंगे। और आप ये लगवाओगे तभी आप परफेक्ट embroidery कर पाओगे।
ये machine embroidery के लिए रेडी हो चुकी है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट करके बताइए, और अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दूसरे वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।